गेट नमबर एक जो मेट्रो स्टेशन का है आप उससे एक्जिट लीजे बहार निकलोगे न आपको सामने ही गेट नमबर तीन नजर आ जाएगा सबसे अच्छा तरीका मुझे इसलिए लगता है अगर आपको साउट स्क्वेर की तरफ जाना है सबजी मंडी वाली लाइन में जाना है गेट से सीधा एंट्री करते ही वो वाली रो पकड़ लीजे और साउट स्क्वेर की तरफ आ जाईए इस टाइम पर टॉप्स वगर है कितनी जादा वेराइट्टी आई है कि आपको दिल खुश हो जाएगा चीजे देखके आपको समझने आएगा आप क्या चीज ले और क्या चीज छोड़े क्योंकि आप्शन इतने जादा होते है गर्मे का टाइम है जादा समान भी कैरी नहीं कर सकते हो मेरी नजर पड़ी शॉप नंबर 137 पे वैसे ही यह वाली शॉप बहुत जाद अच्छी है इसमें आपको ऊपर क्रॉप टॉप मिलेगा और नीचे प्लाजो मिलेगा काफी जादा सुन्दर थी और इनके पास जो वनपीस की वराइटी रहती है ना वो बहुत जाद अच्छी रहते हैं इनके डिजाइन बहुत बढ़िया रहते हैं 700-800 की रेंज में यहाँ पर आपको ड्रेसेज मिलेंगी बट बहुत जाद अच्छी मिलेंगी ये वाली जो ड्रेस थी ना ये 1050 की थी काफी जादा सुन्दर ड्रेस थी और बहुत जादा हैवी थी टाप जैसा कि मैंने बताया इनके टाप भी बहुत जादा सुन्दर है 450 का है ये टाप बट ये दिखने में इतना जादा सुन्दर था वैसे मैं क्रॉप टाप पहनती नहीं अगर पहनती तो मैं वो वाला टाप ज़रूर लेती वाइट ड्रेस आपको 1000 रुपीज में मिल जाएगी 1250 में आपको ग्रीन वाली ड्रेस मिल जाएगी और जो चौकलेट ब्राउन में है ना पार्टी वेर वाली ड्रेस मिल जाएगी क्योंकि कॉलेज इस स्टार्ट हो गया है बच्चों के फेरवेल होगी पार्टिया वाटिया होगी तो ड्रेस तो सबको चाहिए इस टाइम पे तो सरोजन अगर से आप 1500 में काफी अच्छी ड्रेस ले सकते हो और जो वाइन कलर में है ना वो आपको 1500 रुपे की पड़ेगी सेम शाप पे डिजाइनर अगर आपको नाइट वियर चाहिए है क्योंकि अब वो जमाना गया कि पुरानी चीज़े पहन ली कुछ भी पहने है सबको ट्रेंडिंग चीज़े चाहिए होती है चाहिए वो नाइट वियर हो चाहिए वो ड्रेस इस हो शाप नंबर 185 पे हमेश कभी भी चले जाओ बहुत अच्छी सेल चल रही होती है दो चीज़ों की तो स्पेशली टाप्स की और ड्रेसिस की जो यह वाली ड्रेसिस है ना यह सब आपको सो सो रुपे में इधर बहुत अराम से मिल जाएंगी सरोजनगर की यही खासियत है आपको कोई भी चीज दो सो 500 रुपे से जादा नहीं मिलेगी मतलब 200-300 रुपे में आपको इतनी जादा अच्छी चीज़े मिल जाती है आप इतनी सारी शॉपिंग कर लेते हो कि जब घर गुसते हो ना तो एक बार तो मम्मी को भी लगता कि भाई कितने पैसे फुक के आई है तो जो इतना समान ले आ तो अगर आप ऑनलाइन चेक करोगे ना 2999 इनका स्टार्टिंग रेंज रहती है अच्छी जीन्स की चाए वो H&M की हो, Zara की हो, 3000 की रेंज में आपको जीन्स मिलती है टी-शिर्स वगर आपको 400 रुपे की रेंज में मिलती है अगर आप वही चीज सरोजन अगर से लोगे जैसी टाइडाई वाली टी-शिर्स है यह आपको 200 रुपे में मिल जाएंगी और शॉप नंबर 140 जस्ट उसके आगे ही पढ़ती है सारी के सारी सेम रो कवर करूंगी ताकि आपको तूनने में कोई दिक्कत ना हो यह वाली शॉप भी अच्छी है यह पूरी की पूरी मिक् भी वचा हुआ है तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो समर में भी विंटर की शॉपिंग कर लेते हैं अगर आप भी मेरी तरह हो कि हाँ भाई कुछ अच्छा दिखा और ले लिया सर्दियों में कामा जाएगा तो आपके लिए इस राइम पे भी ऑप्शन्स हैं स्कर्ट वगेरा आपको 138 शॉप तो मिल जाएगी 250 इनकी प्राइस रेंज रहती है रिंकल वाली जो स्कर्ट्स है आज कल काफी जादा ट्रेंड में हैं आप किसी भी हिरोईन को देख लो ऑनलाइन प्लैट्फों में पे चेक कर लो यूटूब चेक कर लो हर जंगे आपको ये रिं सारी वराइट्टी मल जाए शर्ट काइंड ओफ टॉप चाहिए नॉर्मल पैमपलम में ओफ शोल्डर टॉप चेक काफी अच्छी अच्छी वराइट्टी रहती है और आपको नहीं जादा घूमना नहीं पड़ेगा एक शॉप पे इतने सारे डिजाइन होते हैं कि आप व क्योंकि वहां पर आपको अलग-अलग चीज़े देखने को मिलेंगी आपको अपना साइस डूनना पड़ेगा चीज़े ट्राय करके देखनी पड़ेंगी तो काफी अच्छी अच्छी अप्शन्स आपको इस टाइम पर मिलेंगी लॉंग स्कर्ट वगेरे समर में बहाद चलती है आप विंटर में भी पहन सकतो नीचे लागी पहन लो किसी को नहीं पता चलता काप भी पहन लो और स्कर्ट इतना जादा साइफ मुझे आइटम लगता है ना कि उससे जादा कमफर्ट आपको किसी में फील नहीं होगा स्कर्ट आपको इस टाइम पे 200 रुपे में म पढ़ेगी और इन रिंग में क्या रहते है न स्कर्ट और जो आपके प्लाजो रहते हैं वो मिक्स रहते हैं तो आपको घेर को नीचे से पकड़की देखना पढ़ता है कि यह school यह यह प्लाजो में बट इनका जो प्रिंट था और बहुत जादे अच्छा है तो मैं बोलूँगे कि lining वाली skirt ना ले फिर normal skirt ले क्योंकि lining में फिर जब आप उपर की तरफ plate लगाते हो ना तो वो lining मुर्ती मुर्ती रह जाती है और वो फिर बीच में खुल भी जाती है तो उससे फिर थोड़ी सी अच्छे look नहीं आती है अगर आपको plate लगाने के आदत नहीं है तो फिर आपके लिए बिलकुल perfect है ये मैंने आपको इसलिए बताया कि मेरी आदत है उपर से fold करने की कि नीचे से वो ankle हो जाए क्योंकि इनका आसन थोड़ा से लंबा रहता है और जब तक वो ऊपर तक ना जाए मजा नहीं आता है तो अगर आपकी भी आदत plate लगाने के लिए तो फिर आप lining वाली ना ले without lining वाली ले dresses वगर है इस तरीके कि अगर आपको चाहिए है और आपको पहनना पसंद है तो आपको 350 में मिल जाएगी आपको इदर 200-200 रुपे मिल जाएगी जादा बारगिनिंग करोगे न तो 150 और 100 रुपीज में भी मिल सकते हैं बट वो बाय लख रहता है कि शॉपकीपर का मूड कैसा है जादा भीड होती है तो फिर वो इतनी जादा बारगिनिंग नहीं करते हैं टी-शिर्स आपने देख लिए आप कुछ देखते हैं सेंडो वेंडो क्योंकि सेंडो भी समर में पतलेओ लोग बहाँ जादा पहनते हैं तो अगर आपको भी अपने लिए सेंडो चाहिए तो 100 रुपीज में काफ़ी सारे आप्शन्स आपको देखने को मिल जाएगी लोवर्स वगएर आपको 150 रुपीज में मिल जाएगी सामने वाली कुड़िया देखे कितने सुन्दर हैं अमरेला कट में थी काफी जादा सुन्दर थी कलर आप्शन्स आपको मिल जाएगी और प्राइस रिंच सर्फ 350 में कॉटन की कुड़िया आपको काफी इच्छी मिलेंगी सेम शॉप पे 50 परसेंट आफ चला था जितना भी आप टैगिंग वाली चीजे लोगे न और जोन पर प्राइस रहेगा उस पर आपको 50 परसेंट डिसकाउंट मिल जाएगा ड्रेसिस वगेरा के काफी अच्छे आप्शिंस मिल जाएगे शॉप की लोकेशन मैंने आपको बता दिये इनके पास देखे टॉप वगेरा की वराइटी बहुत जादा थी और इन्होंने रिंग भी लगा रखी थी 100-200-500 की अलग-अलग रिंग्स थी टॉप वगेरा चाहिए है उसके भी आपको अप्शिंस इधर मिल जाएंगे अब मैं थोड़ा सा लुकेशन पर बात कर लेते हैं कि शॉप नंबर 135 कहां पर पड़ेगा गेट नंबर 3 से जब आप एंट्री लेकि सीधा सबजी मंडी वाली लाइन में कॉर्णर में आओगे उस पर पूरा का पूरा आपको डेनम मेटीरियल मिलेगा और टीशर्स मिलेगी दो ही चीज़े वहां रहती है और उस शॉप के जिस्ट भार जो आपकी लाइनिंग वाली वन पीस रहते हैं वो आपको 250 की रिज में मिल जाएगी यह वाली प्लाजो काफी एक्छी लग रही इनके पास काफी अच्छे एरिंग थे आपको अगर कुछ पार्टी वीर चाहिए या नॉर्मल कैजुल पहनने के लिए भी चाहिए ना तो 50 रुपीज की रेंज में इनके पास काफी अच्छे ऑप्शल्स थे कलर शेट्स बहुत सारी थी सिल्वर मिल जाएगा ऑक्सेडाइस मिल जाएगा यह वाले देखे कितने सुंदर हैं ड्रेसे सूट दोनों के उपर जाने वाले हैं वेस्टन के साथ पहने या फिर आप अपने इंडियन ड्रेसे के साथ पहने इस तरीके की चीज़े नया अपके इंडो मेस्टन दोनों पे चली जाती हैं यह प्लास्टिक में थे काफी लाइट वेर थे पीछे देखे गगन सेलेक्शन है शाप नमबर 107 उसके जस्ट अपोजिट में थे यह और यह गगन सेलेक्शन है यह भी सबजी मंडी वाली जाएंगे 50-50 रुपीज में जो आपके वो अलग-अलग मोतियो वाले एरिंग्स चले हो है ना आज कल जो काफी ट्रेंड में इंस्टाग्राम पे भी काफी जादा वाइरल हो रहे वह भी आपको गेट नमबर 3 के पास मिल जाएंगे तो देखे मैंने एक वीडियो में आप सबस्क्राइब से ले लो कंफ्यूज होने कि बिल्कुल जरूरत नहीं कहां से ले कहां से ना ले और मैं तो जो आपको अभी दिखा रही हो ने सब सब्जी मंडी वाली लाइन में दिखा रही हो आपको बहुत रही है सो सो इस तरीट यज़ और चाट्स मिल जाएंगी जो South Square के Corner पर जा के मिलता है न वहाँ पर हमेशा सेल चली रहती है 50-50 रुपीज की 50 रुपीज में वहाँ आपको दो चीज़े मिल जाएंगी skirt इस तरीके की जो आपकी वो रहती है न कर रहती है वो आपको मिल जाएंगी और T-shirt मिल जाएंगी अब कुछ बात करते हैं अपने इंडियन वेयर्स की क्योंकि western चीजे हमने बहुत सारी देख ली है अब मेरे बहुत सारे viewers ऐसे हैं जिनको इंडियन वेयर्स पहरना बहुत जादा पसंद है तो अब shop नंबर 64 पे आईए बहुत अच्छी शाप है और personally मेरी फेवरेट है फेवरेट इसलिए है कि इनकी जो ट्यूनेक्स रहती है न वो आपको 290-200 ऐसे में मिल जाती है अभी जो सेल चल रही थी वो 250 की थी ट्यूनेक्स के लिए 350 के कुर्टी के लिए अब ये फेवरेट इसलिए भी है कि मैंने जितने बार भी यहां से कुर्टिया खरीदी है न एक तो फिटिंग इतनी जाद अच्छी आई है कई कुर्टियों में क्या रहता है न गला बहुत छोता रहता है इनकी कुर्टियों के साथ वो भी कोई इशू नहीं था कलर भी नहीं गया स्टाफ भी बहुत अच्छा निकला इसलिए मुझे वो वाली शॉप बहुत जादा पसंद है ड्रेसेस वगेरा के काफी अच्छे आप्शन रहते हैं में ना जाके आपको राइम єना जिस साइड कॉड मर्य पी जूस वाल है ना उसी तरफ आपको मढ़ना जो फस्ट रो हें decep000 में जो स्टाटिंग होती है वह एकसो दो एकसो तीन एकसो चार ऐसे होती है तो आपको उसी गली में आगे की तरफ बढ़ना है जहां पर आपको ये वाली शॉप मिल जाएगी 102 शॉप नमबर सैकिंड नमबर की ही शॉप है 200-200 रुपे की टीशर्स थी बहुत जादा सुन्दर टीशर्स थी ये वाली टीशर्स तो मुझे इतनी जादा अच्छी लगी अगर इसका साइज बड़ा होता ना तो मैं अपने भाई के लिए ये वाली टीशर्स जरूर लेती क्योंकि उसके उपर ये कलर बहुत जादा अच्छा लगता है स्ट्राइप में अगर आपको चाहिए या प्लेन में टीशर्स चाहिए ना मल्टिपल आप्शन्स रहते हैं लड़कों को ये डाउट रहता है कि पतानी किस तरीके का उनका स्टाफ मिलता भी है या नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छी चीज़े लड़कों के लिए भी देखने को मिल जाएगी चाहिए वो जैकेट हो, जीन्स हो, टीशर्ट हो या शर्ट हो जैकेट रेड वाली बहुत जादा सुन्दर लग रही थी 400 की रेंच में आपको इस तरीके की जैकेट मिल जाएगी जो कलरफुल जैकेट रहते हैं वो आपको 400 में मिल जाती है नॉर्मल डैनम की जैकेट आपको 300 और 350 में मिल जाती है मिनी स्कॉर्ट और स्कॉर्ट और आपको शॉर्ट्स डाइसो रुपे में मिलेंगी टॉप का जो नॉर्मली प्राइस रहता है न वो यहाँ पे 200-500 रुपे रहता है शर्ट्स जो आप ऐसे वन पीस भी पहन सकते हैं वो आपको 350 की रेंच में मिलेगी डिपेंड करता है कि आप शॉप वाले से कितनी बारगिनिंग कर रहे हैं उस शॉप से कितनी चीज़े खरीद रहो और वो आपको किस तरीके का डिसकाउंट दे रहा बट यह वाली शॉप मुझे अच्छी लगी बिकॉज यहाँ पे आपको वन पीस मिल रहे हैं टॉप मिल रहे हैं, जैकेट मिल रही है, ट्राउजर मिल रही है, जीन्स मिल रही है जितनी भी जैकेट आपको डैनम में नजर आ रही है न सब 350 रुपीज की है 250 रुपीज में आपको मिनी स्कर्ट मिल जाएगी डैनम की इस टाइम पे अगर आप हिल स्टेशन जाने का प्लाइन कर रहे हो, गोवा जाना या कहीं पे भी गूमने जाने का प्लाइन कर रहे हो, तो इस तरीके का आउटफिट बहुत जादा अच्छा लगता है, और कुछ-कुछ अटायर से ऐसे होते हैं, कि जो मतलब एक अलग ही निखर के आता है, जैकेट्स वगएरा आपको यहां पर मैंने जैसा कि बताया है, नार्मली थ्री फफटी रुपीज में हैं, अगर आप एक्सल डवल एक्सल साइज में ले तो जैसे वो डार्क ब्लू वाली तो आपको फोर हंडर रुपीज की मिल जाएगी, बेज वाली थ्री हंडर रुपीज में भी मिल जाती है, शर्ट्स वगेरा या फिर लॉंग शर्ट्स शेप में जो आपके वन पीस रहते हैं, वो आपको टू फिफटी की रेंज में मिल जाएगे, हाडली तू हाडली आपको थ्री हंडर में, मतलब मैक्स टू मैक्स जाना पड़ेगा, तो तीन सु रुपे में, और मोस्ली चांसेज रहते हैं कि यहाँ पर आपको ब्रैंड की चीजे मिलेंगी, और जो ब्रैंड रहते हैं वो भी नॉर्मल ब्रैंड नहीं रहते हैं, लगजरी जो ब्रैंड रहते हैं वो आपको मिलने वाले जैसे कि यह वाला था, यूनिक लो तो आपको यहां पे बहुत जादा देखने को मल जाएगा और जो ब्रैंड की चीजे है ना उस स्टफ को टच करते आपको पता चल जाएगा वो फेक है या औरिजनल है यह यहां की खासियत है शर्ट में देखे कितने सारे आप्शन है लहरिया, फ्लोरल फ्लोरल में भी आपको काफी तरही के पैटर्स नजर आएगे छोटे फ्लोरल, बड़े वाले मतलब साइज का भी यहां पे डिफरेंस रहता है शॉप नंबर वन जीरो फोर जहां पे वन जीरो टू थी उससे एक शॉप छोड़की ही नेक्स्ट शॉप थी दोसो दोसो रुपे में क्राप टॉप मल जाएंगी टू फिफ्टी में आपको लॉंग शर्ट्स मिलेंगी जो यह वाले कुड़ते थे ना यह मुझे बहाद ही जाद अच्छे लगे क्योंकि एक तो इन में पैटर्न सा लग अलग थे और इनका कपड़ा भी भाग जाद अच्छा था मतलब समर को देखते हुए मुझे काफे जाद अच्छे लगे पते मेरे साथ क्या चीज हो रही है कि मैं जब भी वीडियो शूट करने जाती हूँ कई बार दो इतनी जादा गर्मी रहते है और इतनी जादा इरिटेशन हो जाती है कि व्लोग बनाते बनाते चलते चलते कि दिमाग आपका काम नहीं करता कि कौन सी चीज आपके ऊपर कैसी लगेगी बर जब मैं वीडियो को देखती हूँ को यही रहता है कि नहीं मुझे नहीं लेना कौन उठा के लेकर जाएगा कौन ट्रेवल करेगा यह वो तेरे सतर भाने होते है और तुझे भी बहान अची होता है मेरे सर पेचडने का मैंने गा ऐसा तो कुछ नहीं है कि ड्रेस वगेरे देखी कितनी अच्छी हैं ड्रेस आपको 350 की रेंच में मिल जाएगी चाहे आप मिनी स्कर्ट लो या फिर जो आपकी शाट लेंथ वाली ड्रेस या फिर हाई लेंथ वाली ड्रेस आपका जर्नरली सेम प्राइज रहती है अगर अपनी धान दिया होगा ना पीछे एक ड्रेस थी बातों बातों में वह निकल गई तर्मरी केलो करें की थी वह वाली ड्रेस मुझे बहात ही जाद अच्छी लगी थी क्योंकि पते क्या होता है सब का बाड़ी स्ट्रक्चर अलग अलग रहते ना उनका आप कुछ भी पहना हो बहात ही जादा सुन्दर लगता है और कुछ ऐसे हमारे जैसे जो हेल्दी रहते हैं खाते पिते रहते चौबस गंटे जिनका मूव चलता रहता है तो हम लोगों को क्या रहते है ना अपने बाड़ी स्ट्रक्चर को दे की चीजे देखनी पड़ती है चीजे लेनी फॉर्मल टॉप्स में भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ जब भी मैं जाती हूं मार्केट मुझे कुछ नहीं समझाता कि मुझे क्या लेना है और मैं मतलब मेरे उपर क्या अच्छा लगेगा और आज भी ऐसा ही हो आता है जब मैं अपनी वीडियो को देख रही थे ना ये वाला मुझे इतना जाद अच्छा लगा और मैं सोच रही थी भाई मैंने ये टॉप क्यों छोड़ा मतलब आप इसको ऑफिस भी पहन के जा सकती हो अब इस टॉप को कहीं पे भी पहन के जा सकती हो इतना सुन्दर था और एक ये मल्टी कलर वाला इसमें बेसक सिलवटे पड़ी हुई थी बट वो प्रेस होने के बाद वो वला टॉप ना पार्टी टॉप में और नॉर्मल अगर आपके ऑफिशल पार्टी भी हो रही है ना तो बहुत जादा सुन्दर लगता टॉप्स वगेरा कि जो नॉर्मली प्राइज है ना पूरी मार्केट में दोसो और ढ़ाइ को मिलेंगे बहुत सारे मेरे व्यूवर्स ऐसे हैं जो मुझे बहुत फ्रिक्वेंटली कमेंट करते सिर्फ उनका एक ही डाउट रहता कि मैम क्या प्लस साइज के भी टॉप मिलेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं भाई जिनको डाउट रहता है कि भाई पतानी मिलें कि नहीं मिलेंगे उनके डाउट को सर्फ क्लियर करने के लिए मैंने ये वाली शॉप एक्सप्लोर करी क्योंकि जब मैं शॉप के अंदर गुसी ना तो शुरू से लेके लास तक मेरी नजर जहां तक जाज सकती थी मैंने सारे प्लस साइस टॉप देखे और मतलब मुझे लग डेवल फील होता है अगर टॉप एक इंच भी लूज होना तो चल जाता है लूज चीज चल जाते हैं बट टाइट समर में नहीं चलते हैं और टॉप वगेरा ड्रेसिस वगेरे यहां पर बहात ही जादा सुन्दर थी डमी पर आप देख भी रहे हो कि बहात ही जादा सेक्स ड्रेसिस है प्राइस जो ड्रेसिस का रहेगा न वो आपको 300 रुपे की रेंच में रहेगा शॉप नंबर 192 जिसको जादा दूर नहीं जाना है टी शर्स बहात सुन्दर खरीदनी है तो आप क्या करिए गेट नंबर 3 से एंट्री लीजे राइट में आईए राइट में सी सीधा आना है आपको फस्टो में नहीं मुढ़ना सीधा आके जब कॉर्णर में आओगे ना तो आईसी आईसी बैंक पड़ता है उससे ही चार शॉप छोड़के 192 शॉप पड़ती है जहां पे हमेशा अभी 200-200 रुपे की टीशेट्स की सेल चली होती है पहले तो क्या था समर जब स्टार्ट हुए थे इस वाली शॉप पे बहुत सुंदर कलेक्शन लगा हुआ तो टॉप का बट जैसे जैसे गर्मिया बढ़ती गई बढ़ती गई इन्होंने वो कलेक्शन हटा के अपना पूरा को पूरा टीशेट्स का कलेक्शन रख दिया अब किसी भी वीक ज जाहिए आपको टीशेट ही मिलेंगी हर साइज की टीशेट मिलेंगी स्मोल टू डबल एक्सिल प्राइस सबका सीम रहेगा दो सो रुपे कलर अपको बहुत जादा सुंदर मिल जाएंगी मतलब कलर तो इतने जादा ब्यूटिफुल आई हुए ना स्पेशली इस टाइम प साथ कोरियन टीशेट काफी जादा चल रही है अगर आपको भी अपने लिए जीन्स खरीदनी है और सुंदर जीन्स खरीदनी है और टीशेट खरीदनी है तो सरोजिन अगर से अच्छी चीज आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी यही एक रीजन है कि दिल्ली का जितना भी क् सरोजिन अगर दिल्ली के एक ऐसी मार्केट है जो पूरा वीक चलती है संडे टू मंडे पूरा वीक चलती है मतलब मंडे से स्टार्ट होती है संडे तक एक भी दिन ओफ नहीं रहता जितने लोगों को डाउट है कि मंडे को गूगल के ऊपर मार्केट को क्लोज शो करते है ऐसे बिल्कुल नहीं है, भाई मंडे को तो आपको और ज़्यादा सस्ती यहाँ पे चीज़ें मिलेंगी, शॉप नमबर दुबारे विदा देती हूँ, शॉप नमबर 192 है, 200 रुपे की सेल है, तो आप यह ना सोचे मैडम ने तो पूरी शॉप दिखा दी, बाते ही करती रहे, प्राइस कहीं पे बताया है नहीं, क्योंकि टी-शेट का सेम प्राइस था, 200 रुपे, तो हर कलर के उपर मैं बताओं कि इस वाल एक कलर की टी-शेट का प्राइस 200 रुपे है, वाइट का 200 रुपे, तो वो थोड़ा बोरिंग भी सांड होता है, और आप लोग खुदे रीटेट हो जाओगे कि आर हर टी- क्या थाओए सांड होता है, और आप लोरिंग खाए, तो हरुआ होता है, और आप लोड़ा है, तो हुआ है, तो हम दो别 है कि आर बता है